हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम बैक टुचिकीज बायोजी अनदर वीडियो टुटोरियल इन दिस वीडियो टुटोरियल आई एम गोईंग तो डिसकस अबाउट बायो टेकनोलोजी कोर्सीज इन जामिया मिलिया इस्लामिया उनिवर्सटी न्यू डैली आज हम लोग बात करे करती है तो आप लोग यहां से अपना अपना बैचलर कोर्स भी कर सकते हैं आप लोग्सी कोर्स एक्र सकते हैं जामिया मिलिया इसलाम या उनिवर्स्टी न्यू डेली आप लोगों को ओफर करती है तो अगर आप लोगों को यहाँ पर B.Sc. में एडमिशन लेना है तो इसके लिए आप लोगों का जो 12th क्लास है वो physics, chemistry और biology से होना जरूरी है तब आप यहाँ का जो entrance exam होता है यही उनिवर्स्टी अपना खुद का entrance exam conduct कराती है और उस entrance exam को देने के बाद आप लोग फर्दर यहाँ से अपना B.Sc. इन बाय टेकनोलोजी कोर्स प्रोसीड कर सकते हैं और अगर आप लोगों को अपना B.Sc. बाय टेकनोलोजी कोर्स कम्प्लीट कर लिया है तो इसके बाद आप लोगों को पता है आप से entrance exam देना पड़ेगा आप लोगों को फिर से master course के लिए जो entrance exam होता है यह university कंड़क्ट कराती है फिर से तो आप लोग उसको exam को देने के बाद उसमें 6 score लाने के बाद उसमें 6 rank लाने के बाद आप लोग फर्दर इस university से अपना master course भी कर सकते हैं और अगर आप लोगों ने से कहीं और से किया है किसी अधर institution किसी अधर university से किया है दैन आप लोग यह विश रखते हैं कि मुझे msc in by technology course जाम्या मिलिया इसलामिया से करना है निव डेली से मुझे करना है यह हमारी university है यहां से मुझे करना है तो आप लोग फर्दर msc entrance exam आप लोग दे सकते हैं after BSC तो आप लोग फिर यहां पर अपना MSC कर सकते हैं अगर आप लोगों को PhD course करना है तो PhD course आप लोग जानते हैं PhD course को करने के लिए आप लोगों के पास में या तो कोई four year की degree हो यह आप लोगों के पास में जैसे BSC plus MSC यानि three year BSC plus two year MSC degree आप लोगों के पास में अगर है तो यू आर eligible for further proceed PhD course in this university तो आप लोग यहां से अपना PhD course further कर सकते हैं बट PhD course के लिए एक eligibility मैंने आप लोगों को बताए कि आप लोगों का MSC होना या आप लोगों के पास में जो four year की degree है वह होना essential है वह crucial है ठीक है यह first eligibility है second eligibility है कि आप लोग अगर जामिया इस्लामिया या यूनिवस्टी में admission लेना चाहते हैं तो या तो आप लोग PhD के लिए जो अपना यह फुद का entrance exam conduct कराती है उस exam को आप लोगों के पास में कोई भी एक national level की जो fellowship होती है लाइक जैसे CSIR net life sciences fellowship यह आप लोग अगर यह exam देंगे तो आप लोग इस exam को अगर फुर्दर आप लोग क्वालिफाई करेंगे तो आप लोगों को यह fellowship मिल जाएगी next आप लोगों के पास में डीवीटी जार फेलोसीप है आप लोगों के पास में आइसे आइसे अमर फेलोसीप है तो भी आप लोग यहां पे PhD इसबी वीडियो आप लोग उसारOR कर सकते हैं जैसे मैंझे एपनी पिडियोत्वीश्टी एपने लिट्रोघ को बता हएं हमारी इंडिया की एक रेपोटीटिटी यूनिवर्स्टी है और यहां से आप लोग अटना कोई भी कॉर्स करते हैं तो आप लोग बहुती ज्यादा उसकाइब आपस्ट गेने यह आप लोग विदाउट एनी डाउट आप लोग अपने माइंड में यह सोच सकते हैं कि इस उनिवस्टी में एडमिशन लेने के बाद आप लोगों का जो फ्यूचर है आप लोगों की जो नॉलिज है वह वहाँ पे एक तरह से बहुती तेजी से बहुती फास्ट से उसमें हैं बहुती ज़्यादा महां पे ट्र 낮 होगा ठीक है तो आप लोग इस उनिवस्टी के लिए ट्र ट्राइ कर सकते हैं इस उनिवस्टी में आप लोग अपने डिफ्रेंट टुर्स सकते हैं गर यह उस वीडिये अगर आप लोगों का कोई कोशन है आप लोगों के माइंड में कोई ड़ॉट है तो आप लोग समय को मेरे साथ में सेड़ कर सकते हैं कि भीकिज बॉय और दोग के इंस्टाग्राम एकाउंट के साथ चिकीज बाइलोजी के फेस्बुक पेज के साथ जिसकी लिंक में हमेशा ही आप लोगों को अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बोक्स में हमेशा ही प्रोवाइड कराता हूँ तो आप लोग महाँ पर फर्दर जा सकते हैं और उन सभी लिंक्स को आप लोग open कर सकते हैं और आप लोग मेरे साथ में connect हो सकते हैं आप लोग मेरे साथ में अपने सभी doubts अपनी सभी problems अपनी सभी queries आप लोग मेरे साथ में इन सभी official networking sites के तुरू share कर सकते हैं So thank you friends, thank you for watching और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो first of all you make sure कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब वहाँ पर जरूर कर लें क्यूंकि नेक्स्ट वीडियो जो मैं चिकीजबायोजी चैनल पर आप लोगों के लिए अप्लोड करूंगा उसी से आप लोगों के पास में next वीडियो का जो notification है वहाँ पर जाएगा और इस वीडियो को जाद से ज्याद शेर करें जाद से ज्यादा लाइक करें अपने फ्रेंडे बैच में में अपने clicks में सो थांक यू फ्रेंड्स थांक फोर वच्छिंग